Hello guys, welcome to Vampire Auto World. क्या आप जानते हैं MG Astor अपने सेगमेंट में ऐसी एकमात्र गाड़ी है जो एआई फीचर्स के साथ साथ सेकंड लेवल ऑटोनोमस के साथ आती है। इसके अंदर आपको बेहतरीन फीचर्स के साथ साथ गुड लुकिंग्स भी आपको देखने को मिलती है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं MG Astor के अंदर कौन-कौन से Trims ऑफर किए जाते हैं, उन Trims की क्या-क्या प्राइजेज हैं और आप उन्हें कैसे परचेज कर सकते हैं या फिर आपके लिए कौन सा बेहतरीन ट्रिम रहेगा। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वेरिएंट और प्राइजेज से गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो MG Astor के अंदर आपको बेसिकली चार ट्रिम ऑफर किए जाते हैं, जिसके अंदर मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों का ऑप्शन मिल जाता है। एक बात और मैं आपको बता दूं, मैनुअल में आपको चार ट्रिम मिलते हैं, सीवीटी के अंदर आपको तीन ट्रिम मिलते हैं और ऑटोमेटिक के अंदर आपको दो ट्रिम देखने को मिलते हैं। गाड़ी दो इंजन ऑप्शंस के साथ भी आती है। सबसे पहले मैनुअल वेरिएंट्स की बात कर लेते हैं। मैनुअल वेरिएंट्स में आपको वीटीआई टैग का इंजन मिलता है। इसमें दो प्रकार के इंजन ऑप्शन ऑफर किए जाते हैं, एक वीटीआई टेक और दूसरा आपका 220 टर्बो। दोनों ही पेट्रोल इंजन्स आपको ऑफर होते हैं। इसमें आपको स्टाइल, Super, Smart और Sharp चार ट्रिम ऑफर किए जाते हैं। गाड़ी की प्राइजेज nine lakh seventy eight thousand से स्टार्ट होती है और top end variant Sharp V I tech manual की प्राइजेज three thirteen lakh ninety eight thousand है। ऑटोमेटिक Trims की अगर हम बात करें तो ऑटोमेटिक में आपको दोनों ही प्रकार के ऑप्शन मिल जाते हैं। V I V T I tech के अंदर आपको मैनुअल के साथ सीवीटी का ऑप्शन मिलता है, लेकिन 220 टर्बो के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ 6 स्पीड ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिलता है। अगर मैं इसके अंदर बात करूं तो बेस वेरिएंट को छोड़ करके बाकी सभी Super, Smart और Sharp जो है वो सीवीटी वीटीआई टेक के साथ ऑफर किए जाते हैं। इंट्रोडक्टरी प्राइस बारह लाख अड़सठ हजार से स्टार्ट होती है और टॉप एंड वेरिएंट की प्राइस चौदह लाख अट्ठानवे हजार तक जाती है। 220 टर्बो के अंदर आपको 6 स्पीड ऑटोमेटिक के अंदर top end variant, second top end variant smart और टॉप एंड वेरिएंट Sharp ही ऑफर किए जाते हैं। इनकी प्राइजेस फिफ्टीन लाख एटी एट थाउजेंड से स्टार्ट होकर सिक्सटीन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड तक जाती है। गाड़ी के अंदर एक वेरिएंट से दूसरे वेरिएंट का अपग्रेड लगभग मैक्सिमम वन लाख सेवेंटी थाउजेंड है, जो कि आप Super वीटीआई टेक से Smart वीटीआई टेक पर जाते हैं। इसके अगर आप Super सीवीटी से Smart सीवीटी के अंदर मूव करते हैं तो ये अपग्रेड लगभग डेढ़ लाख रुपए का रहता है। अगर आप smart automatic 220 turbo purchase करते हैं तो लगभग नब्बे हजार के अपग्रेड से आप इसको परचेज कर सकते हैं।
मैनुअल्स और वेरिएंट्स के बाद में अब हम गाड़ी के डायमेंशंस को डिस्कस करते हैं। इसकी कुल लंबाई 4323 mm ऑफर की जाती है, जो कि एक सब कॉम्पैक्ट सेगमेंट से बड़ी कार है। गाड़ी की कुल लंबाई 1809 mm है, हाइट 1650 mm की ऑफर की जाती है। इसके अंदर 2585 mm का Wheelbase भी ऑफर किया जाता है। अगर गाड़ी कंप्लीटली अनलोड हो तो 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जाता है। फुल लोड के साथ 154 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ये गाड़ी ऑफर करती है। 5.1 मीटर के टर्निंग रेडियस के साथ ये आती है और गाड़ी के अंदर मैसिव 448 लीटर का boot space भी ऑफर किया जाता है। डायमेंशंस, वेरिएंट्स, प्राइजेज के बाद अब हम गाड़ी के engine specification की तरफ मूव करते हैं। तो जैसा मैं आपको बता चुका हूं, गाड़ी के अंदर दो engine Trims का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर पहला आपको VTI take देखने को मिलता है और दूसरा आपको 220 टर्बो देखने को मिलता है। 1.5 लीटर के साथ VTI take मिलता है और 1.4 लीटर के साथ टर्बो ऑप्शन ऑफर होता है। VTI take 110 PS की पावर प्रोड्यूस करता है, जबकि 1.4 लीटर 220 टर्बो 140 PS की पावर प्रोड्यूस करता है। 144 और 220 एनएम के टॉर्क गाड़ी के अंदर ऑफर किए जाते हैं। इसके अगर मैं VTI take की बात करूं तो 48 लीटर का फ्यूल टैंक ऑफर किया जाता है, जबकि टर्बो के अंदर 3 लीटर कम 45 लीटर का ही फ्यूल टैंक ऑफर किया जाता है। MG Astor के अंदर दो प्रकार के टायर ऑप्शंस ऑफर होते हैं। इसमें 16 इंच और 17 इंच के टायर ऑफर होते हैं। लगभग सेम प्रोफाइल है, सिर्फ टायर की जो विड्थ है वो 17 इंच में 5 mm घट जाती है। गाड़ी के अंदर स्टील व्हील के साथ अलॉयज के भी ऑप्शन मिल जाते हैं और अलॉयज में भी आपको मशीन कट अलॉय का ऑप्शन मिल जाता है। बेसिक इंफॉर्मेशन से I hope आपको MG Astor का पूरा आइडिया हो गया होगा। अब हम MG Astor के हर एक वेरिएंट को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो शुरुआत करते हैं। इसके अंदर हम गाड़ी के एक्सटीरियर, कंफर्ट और convenience, safety and security, infotainment और इंटीरियर जैसे फीचर्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले गाड़ी के बेस वेरिएंट Style से हम शुरुआत करते हैं। Style में एक्सटीरियर में ऑफर होने वाले फीचर्स आपकी स्क्रीन पर हैं। इसके अंदर आपको full LED hawk eye headlamps with chrome highline offer किए जाते हैं। ये वेरिएंट सिर्फ आपको VTI take manual के साथ ऑफर होता है। इस वेरिएंट में आपको LED day time running lights, bold celestial grille, chrome finish on window backline, outside door handle with chrome highlight, rear spoiler, rear bumper with chrome Dual exhaust design, wheel and side cladding जो कि आपको सिर्फ ब्लैक कलर की मिलती है। फ्रंट और rear bumper skid plate silver finish के साथ ये ऑफर की जाती है। बेस वेरिएंट होने के कारण यहाँ पर आपको 16 इंच के स्टील व्हील देखने को मिलते हैं जो कि व्हील कवर के साथ ऑफर होते हैं। इस वेरिएंट में आपको body coloured ORVM, turn indicator on ORVM, high gloss finish on fog light surround भी देखने को मिलता है। अगर एक्सटीरियर में और बेस्ट लुक की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको शार्क फिन एंटीना भी देखने को मिलता है। एक्सटीरियर के बाद अब हम इंटीरियर की तरफ मूव करते हैं। इंटीरियर में आपको dual tone iconic ivory interior theme देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री मिल जाती है स्टिचिंग डिटेल्स के साथ, साथ में लेदरेट लेइंग डैशबोर्ड मिल जाता है, डोर ट्रिम और डोर आर्मरेस्ट, डोर ट्रिम और डोर आर्मरेस्ट, साथ में डैशबोर्ड के ऊपर आपको लेदर की फिनिश ऑफर की जाती है। गाड़ी के अंदर premium soft touch dashboard offer किया जाता है। स्टीयरिंग व्हील भी आपको लेदर रैप्ड ही ऑफर बेस वेरिएंट से होता है। Satin chrome highlight to door handle, air vents and steering wheel. 8.9 centimetre की कलर्ड मल्टी इन्फो डिस्प्ले भी इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ऑफर की जाती है। ये एक फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ आपको ऑफर नहीं होता है। इंटीरियर मैप लैंप भी आपको इसके बेस वेरिएंट में मिलना शुरू हो जाता है, लेकिन ये एलईडी इंटीरियर मैप यहाँ पे आपको नहीं मिलते हैं। आगे इसके कंफर्ट और कन्वीनियंस की तरफ हम मूव करते हैं तो कंफर्ट और कन्वीनियंस में ड्राइवर साइड की विंडो को, सॉरी सीट को आप सिक्स वे एडजस्ट कर सकते हैं। रियर सीट सिक्सटी रेशियो फोर्टी में स्प्लिट मिलती है जो कि इसके boot space को और ज़्यादा इन्हेंस कर देती है। फ्रंट और रियर दोनों ही सीटों के हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको ऑफर किए जाते हैं। ड्राइवर साइड आर्मरेस्ट जो है वो आपको लेदर फिनिश के साथ ऑफर किया जाता है विद स्टोरेज। इसके अंदर आपको rear seat armrest with cup holder भी ऑफर किया जाता है। Remote keyless entry with foldable की आपको देखने को मिलती है। सबसे बेहतरीन जो अभी तक आपने टाटा की गाड़ियों में ही देखा था, follow me home lamp. MG Astor बहुत सारी गाड़ियों के टॉप एंड वेरिएंट्स के से भी इसका बेस वेरिएंट महंगा है, तो उस हिसाब से इसके बेस वेरिएंट में आपको auto AC, PM 2.5 filter, rear AC vent जैसे फीचर ऑफर होने बहुत अनिवार्य हो जाते हैं। एमजी ने इस बात का ध्यान भी रखा। उन्होंने भारत की एक ऐसी मार्केट को टच किया है जो सब फोर मीटर सेगमेंट के लगभग 9 से 10 या 11 लाख में गाड़ी खरीदना चाहते हैं, लेकिन फीचर चाहते हैं वो 17, 18, 19 लाख रुपए की गाड़ी वाले। तो एमजी ने इस चीज़ को भी हमारे भारतीय ग्राहकों के लिए अभी परिपूर्ण कर दिया है।
फ्रंट और रियर में आपको पांच यूएसबी पोर्ट्स मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको 12 वोल्ट का पावर आउटलेट ऑफर किया जाता है। पावर स्टीयरिंग ऑफर किया जाता है जो कि इलेक्ट्रॉनिक मोड एडजस्टेबल के साथ आता है। यहाँ पर आप नॉर्मल, अर्बन और डायनेमिक पावर स्टीयरिंग के मोड एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको टिल्ट स्टीयरिंग एडजस्टेबल का ऑप्शन मिलता है, टेलीस्कोपिक ऑफर नहीं होता है। सभी चारों के चारों विंडो पावर में ऑफर की जाती हैं। ड्राइवर विंडो जो है वो वन टच ऑटो डाउन का ऑप्शन मिलता है। ऑटो अप यहाँ बेस वेरिएंट में आपको ऑफर नहीं होता है। ओआरवीएम को आप पावरफुल एडजस्टमेंट कर सकते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन उन्हें फोल्ड नहीं कर सकते हैं। Rear wiper and washer, luggage lamp, seat back pocket, dual horn और all door map pocket and bottle holder भी यहाँ पे ऑफर होते हैं। कंफर्ट और कन्वीनियंस के हिसाब से अब हम सेफ्टी और सिक्योरिटी की बात करते हैं। बेस वेरिएंट के हिसाब से यहाँ पे बेहतरीन सेफ्टी और सिक्योरिटी के फीचर ऑफर किए गए हैं। दो airbag, electronic stability program, ABS EBD plus brake assist जैसे फीचर तो आपको लगभग आजकल हर गाड़ियों में ऑफर होते हैं, लेकिन traction control system, active cornering brake control, hill hold control, hill descent control, emergency stop signal, चारों डिस्क ब्रेक, सिक्योरिटी अलार्म। चारों डिस्क ब्रेक आपको XUV 300 को छोड़ करके बाकी सेगमेंट की किसी गाड़ी में ऑफर नहीं होते हैं। Rear parking sensor, rear fog lamp, rear defogger. उसके अलावा speed warning, alert door ajar warning, centre locking, speed sensing auto door lock और impact sensing auto door unlock का भी फीचर मिलता है। चाइल्ड लॉक मिल जाता है, engine इमोबिलाइजर मिल जाता है। अगर कुछ इमरजेंसी आती है तो गाड़ी अपने आप ऑटोमेटिकली फ्यूल को सप्लाई को कट आउट कर लेगी। आइसोफिक्स चाइल्ड एंकर्स मिल जाते हैं। इसमें सभी पैसेंजर्स के लिए आपको थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिल जाते हैं। ड्राइवर और co driver seat belt with pre tensional and load limiter, यानी कि फ्रंट के दोनों ही सीट बेल्ट आपको pre tensional with load limiter offer किए जाते हैं। फ्रंट ड्राइवर और co driver seat belt reminder मिल जाता है। High ultra high tensile steel cage body यहाँ पे ऑफर की जाती है। Intrusion minimising and collapsible steering column भी गाड़ी के अंदर ऑफर किए जाते हैं। बात करते हैं इसके बेस वेरिएंट में ऑफर किए जाने वाले इंफोटेनमेंट के फीचर्स की। तो इसके बेस वेरिएंट में आपको 10.1 इंच की सेंटर कंसोल में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। ये आई Smart के साथ ऑफर नहीं होता है, इसके अंदर आपको आई Smart वाले फीचर नहीं मिलेंगे। एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करता है। उसके अलावा यूएसबी, एफएम और ब्लूटूथ से आप इसको डायरेक्ट कंट्रोल कर सकते हैं। इस वेरिएंट में आपको चार स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है और स्टीयरिंग माउंटेड आपको ऑडियो कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं।
अब मैं अगर बात करूं तो MG Astor का बेस वेरिएंट बहुत सारी गाड़ियों के टॉप एंड वेरिएंट से बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं, पीछे हमने इसके बहुत सारे फीचर्स को डिस्प्ले और एक्सप्लेन किया है। आपको समझ में आया होगा कि MG Astor के लिए मार्केट में इतनी ज़्यादा हाइप क्यों क्रिएट हो रखी है। ये गाड़ी अपने सेगमेंट में आने वाली सबसे बेहतरीन गाड़ियों में से एक होगी। इसने सब कॉम्पैक्ट सेगमेंट या फिर हम कहें जो बी सेगमेंट या ए सेगमेंट की गाड़ियां हैं उनकी परिभाषा को बदल के रख दिया है। 9-10 लाख की रेंज में इतने बेहतरीन फीचर प्रोवाइड करवाना और इतने बेहतरीन इंजन ऑप्शंस के साथ आपको इस मार्केट में दूसरी ऐसी गाड़ी नहीं मिलेगी। इस गाड़ी के अंदर आपको इस सेगमेंट के कुछ एडवांस फीचर भी मिल जाते हैं, जैसे एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। इसमें सेकंड लेवल ऑटोनोमस मिल जाता है जो कि आपको महिंद्रा XUV seven double O के अंदर ऑफर किया जाता है। उसका प्राइजेज और इसका प्राइजेज में लगभग 2 से 2.5 लाख का अंतर रहता है बेस वेरिएंट की अगर हम बात करें। बात करते हैं इसके सेकंड वेरिएंट की, तो इसके अंदर आपको सेकंड वेरिएंट Super ऑफर किया जाता है। Super ट्रिम के अंदर आपको कंफर्ट और कन्वीनियंस में सिर्फ बात करें तो उससे पहले मैं एक्सटीरियर को बता देता हूं। तो एक्सटीरियर में आपको सिर्फ एक ही फीचर 17 इंच का अलॉय व्हील ऑफर किया जाता है। इसके आगे अगले वेरिएंट में आपको एलईडी इंटीरियर मैप लैंप भी ऑफर किया जाता है। कंफर्ट और कन्वीनियंस में कोई फीचर एड ऑन नहीं होता है। और आगे अगर हम बात करें तो इसमें सीवीटी के अंदर अगर आप वीटीआई टेक ऑप्शन खरीदते हैं तो आपको electronic park brake with auto hold, reverse parking camera, front fog lamp with cornering assist जैसे फीचर मिलते हैं। अगर मैं Super में इंफोटेनमेंट की बात करूं तो कोई नया फीचर एड ऑन नहीं होता है। तो हमारा यही ओपिनियन है कि आप अगर स्टाइल से Super के ऊपर अपग्रेड करते हैं तो ये वर्थ नहीं है। जितना इसके ऊपर प्राइजेज अपग्रेड रखा गया है उस हिसाब से और फीचर को देखते हुए ऐसा कोई फीचर नहीं है जिसे आप रेट्रोफिट नहीं करवा सकते हैं। अगर आप इन्हें रेट्रोफिट भी करवाते हैं तो लगभग 20 से 30 हज़ार की कॉस्टिंग में सारे फीचर आपको रेट्रोफिट हो जाएंगे, एक दो फीचर को छोड़ करके। तो अगर आप सेकंड बेस वेरिएंट खरीदने की सोच रहे हैं Super को, तो हम आपको स्टाइल ही खरीदने को रिकमेंड करेंगे। अगर आपने मन टॉप वेरिएंट का बना लिया है तो बात करते हैं इसके सेकंड टॉप वेरिएंट स्टाइल के बारे में, सॉरी Smart के बारे में। Smart के अंदर आपको कुछ बहुत ही बेहतरीन फीचर ऑफर किए जाते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले एक्सटीरियर से। एक्सटीरियर में आपको VTI take और 220 टर्बो दोनों का ही ऑप्शन मिल जाता है। इसमें आपको फुल एलईडी वाकलाई Hawk eye headlamp with chrome highlight offer किया जाता है, जो कि वीटीआई टैग के साथ मिलता है, और ब्लैक हाईलाइट के अंदर आपको 220 टर्बो में देखने को मिलता है। अगर आप वीटीआई टैग खरीदते हैं तो फ्रंट और रियर आपको सिल्वर फिनिश के साथ स्किड प्लेट मिलती है, और अगर आप 220 टर्बो खरीदते हैं तो ब्लैक ग्लोसी ब्लैक फिनिश के साथ ये ऑफर की जाती है। वीटीआई टैग के अंदर आपको सिल्वर फिनिश डोर गार्निश मिलती है, जबकि 220 टर्बो के अंदर आपको ग्लोसी ब्लैक फिनिश देखने को मिलती है। यानी कि बात यही निकल के आती है कि आप वीटीआई टैग और 220 टर्बो में एक्सटीरियर के हिसाब से बात करें तो वीटीआई टैग में आपको सिल्वर फिनिश ज़्यादा देखने को मिलती है, जबकि 220 टर्बो के अंदर आपको ग्लोसी ब्लैक फिनिश अच्छी खासी देखने को मिलती है। एक्सटीरियर के बाद में इंटीरियर पर मूव कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर आप 220 टर्बो खरीदते हैं तो आपको टुक्सिडो ब्लैक इंटीरियर थीम देखने को मिलती है, जबकि वहां पर अभी भी आपको dual tone iconic ivory interior theme देखने को मिलती है। परफोरेटेड लेदर सीट अपहोल्स्ट्री मिल जाती है, चाहे आप 220 टर्बो में खरीदें चाहे आप वीटीआई टेक में खरीदें। लेकिन उसके अलावा एक फीचर ऐसा है जो सिर्फ आपको 220 टर्बो में मिलेगा, that is Brit dynamic emblem on dashboard, यानी कि डैशबोर्ड के ऊपर आपको ब्रिट डायनेमिक एम्बलम देखने को मिलते हैं। इस वेरिएंट में आपको fully digital instrument cluster offer होने लग जाता है, जो कि 17.78 सेंटीमीटर की स्क्रीन के साथ आता है। ये एक एलसीडी स्क्रीन है। बात करते हैं कंफर्ट और कन्वीनियंस में, तो इस वेरिएंट से आपको push button start stop with smart key option मिल जाता है। ये वेरिएंट क्रूज कंट्रोल भी ऑफर करने लग जाता है। रियर सीट मिडल हेडरेस्ट भी यहाँ पे ऑफर होते हैं। Smart की होने के कारण यहाँ पर आपको Smart कीलेस एंट्री भी गाड़ी में मिल जाती है। ऑटो हेडलैम्प्स, अभी तक सिर्फ आप ड्राइवर साइड की विंडो को ऑटो डाउन कर सकते थे, लेकिन यहाँ से आप वन टच डाउन और अप दोनों कर सकते हैं एंटी पिंच फंक्शन के साथ। पावर फोल्डेबल और एडजस्टेबल दोनों ही प्रकार के ओआरवीएम ऑफर किए जाते हैं। ड्राइवर और को ड्राइवर साइड दोनों के लिए वैनिटी मिरर ऑफर हो रहा है और पीछे डिग्गी में आपको रियर पार्सल सेल्फ भी ऑफर किए जाते हैं। तो कंफर्ट और कन्वीनियंस के हिसाब से, बाकी फीचर्स के हिसाब से गाड़ी में अभी तक बहुत अच्छा Smart वेरिएंट खरीदने की चॉइस हमें बनी है। लेकिन सेफ्टी और सिक्योरिटी के हिसाब से बात करें तो यहाँ पे आपको चार एयरबैग ऑफर किए जाते हैं, दो फ्रंट के लिए और दो साइड कर्टेन एयरबैग ऑफर किए जाते हैं। इसका अगर आप सीवीटी और ऑटोमेटिक खरीदते हैं तो आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्क पार्किंग ब्रेक मिल जाता है विद ऑटो होल्ड। लेकिन अगर आप बाकी कोई भी वेरिएंट खरीदते हैं तो आपको TPMS, tyre pressure monitoring system और हीटेड ओआरवीएम जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं।
हमारे देश में जहां इतनी ज़्यादा ठंड हमें देखने को नहीं मिलती है, तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो हीटेड ओआरवीएम वैसी ज़रूरत का फीचर भी है और एक प्रकार से ज़रूरत का फीचर नहीं भी है। तो सेफ्टी और सिक्योरिटी में दो फीचर को छोड़ करके कोई ज़्यादा फीचर एड ऑन नहीं होते हैं। अब इंफोटेनमेंट की बात कर लेते हैं। इंफोटेनमेंट में आपको वाकई वही सारे फीचर्स ऑफर किए जाते हैं, लेकिन यहाँ से आपको I smart connected car technology वाले फीचर मिलने लग जाते हैं, जिसके अंदर आपको लगभग 80 प्लस फीचर्स ऑफर किए जाते हैं, जिसमें आप रिमोट से डायरेक्ट गाड़ी के इंजन, एसी और बहुत सारे अलग-अलग फंक्शंस को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि MG Astor के आई Smart में कौन-कौन से फीचर्स ऑफर किए जाते हैं उसके ऊपर वीडियो बने, तो आप कमेंट सेक्शन में, सेक्शन में हमें बता सकते हैं। बात करता हूं इस वेरिएंट को आपको परचेज करना चाहिए तो नहीं करना चाहिए, तो उस चीज़ के ऊपर तो आपको मैंने स्टाइल और Super दो वेरिएंट के अंदर बताया था कि आप स्टाइल वेरिएंट को ही प्रेफर करें, यानी कि बेस वेरिएंट को Super के ऊपर। लेकिन अगर आप स्टाइल, Super और Smart के अंदर देखें तो आपको अगर एक फीचर अनरिच कार चाहिए तो आप Smart की तरफ जा सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे बेहतरीन और आपको खुश करने वाले फीचर्स देखने को मिलेंगे। ऐसी कोई ज़्यादा ज़रूरत वाले फीचर Smart के अंदर ऐड नहीं होते हैं, लेकिन अगर आप इसके अंदर कंफर्ट और ज़्यादा चाहते हैं तो फिर आप Smart वेरिएंट पे अपग्रेड कर सकते हैं। क्या आपका अपग्रेड Smart से इसके टॉप एंड वेरिएंट Sharp के ऊपर होना चाहिए, ये हम देखते हैं Sharp के इस फीचर एक्सप्लेन में। सबसे पहले बात करता हूं इसके एक्सटीरियर से। यहाँ पे आपको फ्रंट और रियर दोनों में ही रेड ब्रेक कैलिपर्स देखने को मिलते हैं, सिर्फ 220 टर्बो के साथ। इसमें आपको 17 इंच के machine dual tone cut alloys wheel option मिलता है वीटीआई टैग के साथ। लेकिन अगर आप 220 टर्बो खरीदते हैं तो आपको turbine inspired machine cut alloys wheel offer किए जाते हैं। इसमें बात करें तो आपको एक्सटीरियर के हिसाब से 220 टर्बो को और ज़्यादा बेहतरीन लुकिंग बनाया गया है। इसके बाद इंटीरियर में देखें तो कोई नया फीचर एड ऑन इसके ऊपर नहीं होता है। इसमें आप ऑप्शन में सेकंड लेवल ऑटोनोमस वाले फीचर्स भी खरीद सकते हैं, लेकिन वो सारे फीचर आपको ऑप्शनल ही मिलेंगे। इसमें सबसे बेहतरीन अपने सेगमेंट की सनरूफ, सनरूफ नहीं स्काई रूफ, पूरी की पूरी पैनारोमिक स्काई रूफ ऑफर की जाती है। अभी तक आप ड्राइवर सीट को 6 वे मैनुअल एडजस्टेबल कर सकते थे, लेकिन यहां से आप 6 वे पावर एडजस्टेबल कर सकते हैं। रेन सेंसिंग वाइपर भी इसके अंदर ऑफर किए जाते हैं। ये वेरिएंट आपको तीनों ही वेरिएंट में मिल जाता है, अगर आप मैनुअल में परचेज करना चाहते हैं, अगर आप सीवीटी में, या फिर आप 6 स्पीड ऑटोमेटिक में। इसको आप वीटीआई टेक और 220 टर्बो दोनों के साथ खरीद सकते हैं। कंफर्ट और कन्वीनियंस से सेफ्टी और सिक्योरिटी की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें फीचर एड ऑन होते हैं, 6 एयरबैग ऑफर हो जाते हैं और 360 अराउंड व्यू कैमरा भी इस वेरिएंट में आपको ऑफर हो जाता है, जिसे हम बर्ड आई कैमरा भी बोलते हैं या बर्ड आई व्यू भी कहते हैं।
इसमें सेफ्टी और सिक्योरिटी के बाद इंफोटेनमेंट की बात करें तो आपको कोई फीचर ऑप्शन नहीं मिलता है। इसके अंदर मैं पहले ही बता चुका हूं, आप Autonomous Level 2 वाले फीचर्स भी खरीद सकते हैं। तो I hope आपको MG Astor के टॉप वेरिएंट तक, चारों वेरिएंट तक समझ में आ गया होगा कि आपको कौन सा वेरिएंट परचेज करना चाहिए। अगर अभी तक आपने हमारा ये वीडियो देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक करके जाना बिल्कुल ना भूलें। मिलता हूं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।